Hello friend, आज मैं आप लोगों को ratio and proportional के question कराऊंगी लेकिन share पर कहने का मतलब किस किया कितना हिस्सा है निकानने का मैं आपको तरीका बताऊंगी Share पर question करेंगे, सारे question हिस्सों पर मतलब किसको कितना मिलेगा उस पर आधारित है चलिए स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा लॉजिक, थोड़ी सी ट्रिक लगाएंगे चलिए, सबसे पहला कुश्चन है बिटा, 2400 रुपए को इस रेशो में डिवाइड करना है इससे कितने बनेगे? 1, 2, 3 हिस्सों में डिवाइड करना है सबसे पहले तो हम रेशो लिख लेते हैं, जो उन्होंने दिया है रेशो क्या रखा है? 1, 2, 3 इसके बाद इसका हम क्या निकालेंगे? हर कॉश्चन में सम निकालेंगे सबको जोड़ दो, 1 प्लस 2 प्लस 3, कितना हो गया? 6 इसके बाद क्या करोगे? यह जो हमेशा 24 रुपे जो टोटल देंगे बिटा टोटल रुपीज जो दिये हैं, उससे इस रेशो के सम को डिवाइड करेंगे यह 24 रुपे को हम यह जो सम आया बिटा, उससे हमेशा डिवाइड करेंगे तो पहला हिस्सा कैसे निकालेंगे पीटा पहला रेश्यो और इसमें इससे मंटिप्लाई कर दो तो हो गए पहले वाला हिस्सा हो गए चार सो रुपे का अब सेकेंड हिस्सा निकालेंगे कैसे निकालेंगे पीटा सेकेंड वाला रेश्यो कितना है तू उसका multiply कर दो पिटा 400 में कितने हो गए बच्चों? 800 रुपए हो गए अब तीसरा निकाले तो तीसरा केसे निकालोगे पिटा? तीसरा ratio देलो और इस 400 से उसमें multiply कर दो पिटा ये हो गए 1200 रुपए इस तरह से पहले वाले का हिस्सा पिटा पहला हिस्सा क्या बना? 400 रुपए दूसरा बना 800 रुपए और तीसरा हिस्सा बना बच्चों 1200 रुपए बच्चों अगले question में सम दे रखा है रुपए का कितना? कितना? 4, 2, 0, 0 अब आपसे कहा है इसको आप divide कीजिए किन के बीच में? तो बोला अमन और मोहन की बीच में divide करना है लेकिन किस रेशो में? तो रेशो आपको क्या दिया बिटा? 9 रेशो 5 में divide करना है आपसे कहा है हर एक का share बताओ किसको कितने मिले? वो बताना है सबसे पहली बात अमन और मोहन बोला है सबसे पहले क्या निकालोगे? बच्चों सम निकालोगे रेशोगा तो 9 प्लस 5 कितने होगे बिटा? 14 अब क्या? हमें इसको divide करना है बिटा अमन और मोहन में है न? तो हमें क्या करना है? यह जो रूपाए हैं इसे लिखो है न? और फिर क्या? यह जो रेशो का सम आपने निकाला है बिटा इससे divide कर दो हमेशा ऐसा ही करना है अब हम इसे 7 के टेबल से काट देते हैं 2 बार और बिटा यह 6 बार है न? अब फिर इसको 2 के टेबल से काट देते हैं तो कितना आया बिटा? 300 ठीके? इतना आया? 300 आया यह हमें मिला 300 अब क्या करना है? अब तो question हो गया अमन का इससा share निकाल रहे किसका? एका एका मतलब अमन का अमन का share निकाले तो कैसे निकालेंगे? अमन का ratio 9 था और बिटा इसमें किस से multiply कर देगे? 300 से multiply कीजे 27 और 2 0 है लगा देगे इतने रुपए अमन को मिलेंगे है न? अब क्या? अब हम मोहन का पता करते हैं मोहन का ratio पिटा 5 है और आपने की क्या निकाला? 300 इससे multiply कर देगे कितने हो जाएंगे? 5 इंटू 3 15 और 2 0 है वो लगा देगे अमन का share बिटा 0 0 रुपए है और मोहन को जो मिलने वाला हिस्सा है वो क्या है? 1500 इस question में आपको 8 32 रुपए दे रखे हैं उससे divide करना ही किस में? A और B में किस ratio में बच्चो तो इस ratio में तो उन्होंने का हर एक का share बताएंगे किस को कितने रुपए मिलेंगे? तो पहले question की बात करते हैं बटा A और B दे रखा है उसका ratio है तो हम ऐसा निखलेते हैं A ratio B वो आपको दे रखा है वालापॉन 3 वालापॉन 5 ठीक है? अब पिछले question और इस question में अंतर क्या है? पिछले question में upon में ratio नहीं था ये अंतर है बटा चले स्टार्ट करते हैं upon में number नहीं आने चाहिए तो पिटा इनको हटा देना पड़ेगा तो कैसे हटाएं? थोड़ा सा trick, थोड़ी सी logic चले स्टार्ट करते हैं यहां 3 और 5 है ये हटना चाहिए तो उपर दोनों जगर 3 और 5 से multiply कर दिया देखे बिटा, इधर करा इधर भी कर दिजिए 3 5 से multiply ऐसा अब बच्चो 3 से 3 cancel इधर 5 से 5 cancel अब आपका सही रेशो जो question में काम आने वाला है वो बच्चो 5 रेशो 3 है अब तो question पुराने जैसा हो गया कैसे? अब हमें क्या निकालना बिटा? सम निकालना है इन दोनों का सम निकालना है 5 प्लस 3 कितना हो गया? 8 अब क्या करना है? अब जो रुपए आपको हमेशा डिवाइड करने को देते हैं बिटा उसको लिखिये और अपॉन में किस से? ये जो रेशो का सम आप निकालते हैं इससे आप डिवाइड कर देगी कर देते हैं 8 के टेबल से ही कैंसल हो जाएगा कितना है गा? 104 ये आग्या 104 अब क्या करें? एका शेर पुछा है तो एका शेर निकाल देते हैं कैसे निकालोगे? एका रेशो बिटा 5 है वो लिखा उसमें ये जो आया है 104 इससे multiply करो कितना बनेगा? बिटा ये 520 रुपए बन रहा है अब बी का शेर निकालते हैं तो बी का रेशो कितना बना बिटा? 3 और उसमें multiply किससे करोगे? ये जो आया 104 इससे multiply कितने रुपए बनेगा? 312 रुपए तो एके हिस्से में कितने पैसे आये? 520 रुपए आएंगे और बी के हिस्से में आएंगे बिटा 312 रुपए बच्चों इस question में आपको रेशो दे रखा है बिटा दो नमबर का 3 रेशो 4 तो पहले इसकी बात कर लेते हैं ये पहला नमबर बिटा ये दूसरा नमबर और उनका रेशो 3 रेशो 4 है है ना? अब क्या sum निकाल लेते हैं question की बात में बात करते हैं रेशो का sum निकालो दोनों नमबर को 3 और 4 को जोड़ो तो 3 प्लस 4 कितने हो गए बच्चों? 7 अब उन्होंने कहा है किसको डिवाइड करना है इस रेशो में? तो उन्होंने कहा है 420 को डिवाइड करना है तो कैसे total लिखिये? upon में क्या आता है बिटा? ये जो रेशो का sum आप निकालते हैं वो upon में आता है अब cancel कर दो 70 टेबल से हो रहा है 60 आया बिटा अब उन्होंने क्या पूछाए उसकी बात करते है उन्होंने को डिखाए greatest two number इन में जो greatest हो वो निकालो तो दोनों निकाल लेते हैं जो greatest होगा वो answer ना देंगे चलिए फर्स्ट निकालते हैं कि पहला number क्या होगा बिटा क्या फर्स्ट का रेशो कितना है थ्री है उसमें multiply किससे करोगे यह जो आपने निकाला इससे कितना आया 180 अब सेकंड निकालते हैं बिटा तो सेकंड का रेशो कितना है 4 है उसमें multiply करेंगे यह जो आपने निकाला 60 कितना आएगा बिटा 240 40 आपसे ग्रैटर पूछा है बड़ा आंसर बताना है तो आपको 180 240 में से बड़ा क्या है 240 है तो आपका आंसर बिटा 240 होगा बच्चों इस कुस्चन में 1050 रुपई को डिवाइड करना है किस में P Q R में लेकिन किस तरह से तो उन्होंने कहा है ध्यान से ध्यान देना बिटा यही में बात है यह लाइन देने टोटल रुपई 1050 है इसे हमें डिवाइड करना है P में Q में R में लेकिन किस तरह से इन दवे क्या वे है कि P is 2 by 5 बिटा बना के बताते हूं P is 2 by 5 P is 2 by 5 अब कमबाइड कमबाइड मतले जुड़े है शेयर किस के Q और R के तो Q प्लस R यह है में बात कुश्चन की थोड़ा सा और मैं आपको बता जाती हूं क्या बना बिटा इतने रुपई को डिवाइड करना है किस में P, Q, R में किस तरह से तुम्होंने कहा है P तो P लिखा is 2 by 5 तो 2 by 5 लिखा और कमबाइड मतले जोड़ना है शेयर किस किस का Q और R का तो Q और R का अब यह ओफ का मतलब तो multiply होता है ठीक है अब हम आगे बढ़ते हैं मैं इसको divide मिले जाती है किस के P के divide मिले गए बच्चों ऐसा है नगा तो अब क्या बिटा इसको मैं लिखना चाहूं तरीके से तो ऐसा लिखा थी तो P ये P रेशो Q प्लश आर एक्वर्टे क्या पिटा टू रेशो 5 ऐसा है बैटा कूस्टन का मूल गूप यह है ठीके यहां तक हम पहुंच गए अब हम हर प्ष्चन में क्या निकादे हैं बैटा हर प्ष्चन में हम सम निकारते हैं रेशो का सम निकारिए तो निकाल देते हैं, ratio का sum 2 और 5, दोनों का sum करिए, कितना है बिटा, 7, इसके बाद क्या करते हैं, जिस भी पैसे को, जिस भी value को आपको बाटना होता है, उसको लिखते हैं, क्या लिखना है बिटा, 1050, और किस से divide करेंगे, हम 7 से divide करेंगे, तो बिटा, 7 से divide कर देते हैं, कितना आएगा, 150, है न, यह निकाल गया, अब क्या पूछा आगे जबते हैं, उन्होंने पूछा है, पी को कितने मिले, बताना है, इससे पी के बाद में पूछा है, तो पी को कितने मिले, कैसे निकाले हैं, बिटा, पी का ratio कितना है, धान दीज आएगे जो आया, इसमें कर दीजी, कितने हो गए पीटा, 300 रुपए मिलेंगे पी को, और यही आपसे पूछा था, इस question में triangle की side का ratio दे रखा है, है न, पहले यहां तक बात करते हैं, फिर आगे देखते हैं, क्या बुला है, triangle की side मतलब बुजाओं का, त्रिभुज की आइडियों से ABC से बता रहते हैं, A, B, और बिटा, C, ऐसे बता दिया, ratio क्या दे रखा है, यह दे रखा है, पहले इसको लिख लेते हैं, 1 upon 3, 1 upon 4, और बिटा, 1 upon 5, है न, पहले हम यहां से यहां तक बात करते हैं, फिर आगे question को बढ़नाएंगे, confusion नहीं होगा उससे, ठीक पहले इस question में इसी को सही बनाना है, फिर तो question पुराने जैसे ही 100 होगा, कैसे सही बनाएं, trick लगाएंगे, trick क्या कहती है, नीचे यह number नहीं होने चाहिए, तो हमारा ratio सही हो जाएगा, लेकिन 3, 4, 5 हैं, तो इन्हें हटाओ, कैसे हटाओगे, 3, 4, 5 से ही multiply कर दीजिए, सभी 3 में उपर तो कर दोते हैं, 3, 4, 5 से इधर करा बिटा, अपन में 3 वैसा ही, उपर कर रहा है, 3, 4, 5 का इधर करा, अपन में 4 वैसे ही, और बिटा इधर भी 3, 4, 5 का करा, multiply, अपन में 5 वैसे ही, यह cancel 3 से 3, 4 इंटू 5, 20, 4 से 4 cancel, 3 इंटू 5, 15, और बिटा 5 से 5 cancel, 3 इंटू 4, 12, है न, यह हो गया, अब यह side है पिटा, है न, यह side है, अब हो चुका इतना, अब उन्होंने क्या कहा है, सब से पहले हम क्या निकालते हैं, बिटा, sum निकालते हैं, ratio का sum, तो बिटा यह दे रखाए, इनका sum निकाल लेते है, 20 प्लस 15 प्लस 12 जो ले, कितना हैगा पिटा, 47, sum आगया, अब क्या करते हैं, अब question को आगे पड़ते हैं, यहां से यहां तक हम कर चुके, अब उन्होंने कहा है, ट्राइंगल का perimeter 94 cm है, जो प्रिभूच का perimeter है, कितना दे रखा है पिटा, 94, तो हम इस तरह की question में, यह जो दिया होता है, उ इसको ratio के sum से क्या करते हैं, हमेशा, divide करते हैं, कितनी बार गया, यह जाएगा पिटा, दो बार, तो आपको दो मिल गया, है न, अब question में क्या है, कहा है, length of smallest side, सबसे छोटी बुजा की लंबाई ग्यार करनी है, length of smallest side, तो पिटा, सबसे छोटा जो ratio होगा, वो सबसे छोटी side बनाएगा, ठीक है, सबसे छोटा, देखो, A के पास 20 ratio है, B के पास 15 है, C के पास 12 है, सबसे छोटा ratio किस भुजा का या side का है, तो पिटा, 20, 15 और 12 है, मुझे 12 सबसे छोटा लगा, मतलत सबसे छोटी side क्या होगी, पिटा, C होगी, तो पिटा, C की length निकान ला है, तो क्या करेंगे, C का ratio ले लीजिए, 12, और ये जो आया नंबर, इससे multiply कर दीए, है न, तो 12 इंटू 2, कितने होगे, पिटा, 24, और आपको किस में दिया है, unit क्या है, cm, तो सबसे छोटी भुजा की लंबाई, 24 cm है, Length of smallest side वो कितनी है, 24, 20 meter, इस question में आपको 1300 रुपई को divide करना है, किस में, A, B, C, D में, इस तरह से divide करना है, आपको A का share निकालना है, इसमें अब हम prick लगाएंगे, चलि स्टार्ट करते हैं, सबसे पहली बाद आपको क्या-क्या दिरखा है, A, B, C, D दिरखा है, तो prick स्टा A, B, या आपका C, और या आपका D, ठीके, आप बात ध्यान से सुनना बेटा, A ratio B आपको क्या दे रखा है, इधर से चलिए, A ratio B आपको 2 ratio 3 दे रखा है, क्यों, क्योंकि सारे equal में हैं, ठीके न, तो A ratio B, equal क्या दे रखा है, 2 ratio 3, तो A ratio B की जबर बेटा, 2 ratio 3 लिखा, ठीके, इसकी बात खतम, अब इधर देखो, B ratio C क्या दे रखा है, B ratio C बेटा, 2 upon 3, मतलब 2 ratio 3 दे रखा है, तो B ratio C के नीचे, क्या दिखे, 2 ratio 3, ये लिख दिया, है न, अब इसकी बारी बेटा, C ratio D, वो भी क्या दे रखा है, 2 ratio 3, तो C ratio D की जबर, 2 ratio 3 लिख दिया, अब हम ट्रिक पे आते हैं, ट्रिक क्या है, पडोसी वाला लिख दो, बस इतनी सी ट्रिक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, यहां 3 है, तो बिटा यहां 3 लिखा, यहां 3 है, तो बिटा यहां 3 लिखा, यहां 2 है, तो बिटा इसके परूस में 2 लिखा, यहां 2 है, तो इसके पर उसमें तू लिखा पड़ोसी वाला लिख दो बस ये ट्रिक है तरे स्टार्ट करते हैं अब क्या करते हैं खड़े में मुटिप्लाइ कर दीजिए कर देते हैं 2 इंटू 2 इंटू 2 एट है नग 3 इंटू 2 इंटू 2 कितना हो गया यह हो जाएगा आपका 12 3 इंटू 3 9 9 में 2 से मुटिप्लाइ 18 और पेटा 3 इंटू 3 9 9 में 3 से मुटिप्लाइ 27 अब क्या करते हैं हमें रेशो मिल चुका है अब हमेशा क्या करते हैं पेटा सम निकालते हैं रेशो का तो रेशो का सम निकाले 8 प्लस 12 प्लस 18 प्लस 27 अब हम सबको जोड़ लेते हैं जब हम सबको जोड़ेंगे तो ये तो 20 हो गया और इन दोनों को जोड़ लेते हैं बेटा 65 आ रहा है सम बिल चुका अब क्या करते हैं आपको जिसको डिवाइड करना होता है आप क्या करते हैं बेटा उसको लिखते हैं और अपॉन में क्या यह उस रेशो का समाता है हमेशा उससे डिवाई कर देते हैं है न? तो यह कितनी बार जाएगा यह 65 के टेबल से ही चला जा रहा है यह तो कितना हो गया है? 20 मिल गया इतना कुश्चन हो चुका हमसे सिर्फ और सिर्फ एका शेयर पूछा है तो एका शेयर निकालेंगे कैसे निकालोगे? बिटा एका रेशो कितना है? आठ है आठ का मुल्टिप्लाई जो आया इसमें कर दीजे कितने होगा बिटा? 1,60 रुपीज एका शेयर होगा एका रिस्टा 1,60 है आपको इस कुच्चन में 3,400 रुपए को डिवाइड करना है किसमें? A, B, C, D में डिवाइड करना है है नव? पहले इतना मतलब 4 लोग है A, B, C, D उसमें हम डिवाइड करना है तो पहले निकले ते A, रेशो B रेशो C, रेशो B इतना पता चल चुका 4 लोग लिकिन किस तरह डिवाइड करना है उन्होंने का शेर कैसे बनना चीए? A and B का रेशो पहला देखो रिस्पेक्टिवली लिखा एक्रम से A और B का रेशो क्या लेना है? 2 रेशो 3 है ना? तो A और B के नीचे 2 रेशो 3 लिख लिया आगे पिर उन्होंने बनना रखा है B and C का शेर किस तरह से लेना है? तो यह रिखा B और C का क्या बोला बिटा? 4 रेशो 3 तो B और C के नीचे 4 रेशो 3 फिर C और D का रेशो क्या बोला बिटा? 2 रेशो 3 तो C और D के नीचे 2 रेशो 3 इतना हो चुका फिर आगे लास लिए जो लाइन होगी उसकी बाद में बात करते हैं पहले ट्रिक से सही रेशो बनाते हैं पिर क्या कहती है? पड़ोसी वाला लिख दो चलिए रिख देते हैं यहां 3 है इधर 3 यहां 3 है इधर 3 यहां 2 है इधर 2 यहां 4 है तो इधर 4 बस अब क्या करेंगी? खड़ी में मंसी प्लाइ कर दीजे तो कर देते हैं बिटा क्या होगा 2 इंटू 4 इंटू 2 कितने होगा 16 अब 3 इंटू 4 इंटू 2 कितने होगा 24 और 3 इंटू 3 9 9 में 2 से मल्टिक्लाइ करो 18 है न? और भी क्या होगा जबता है? 3 इंटू 3 9 9 में 3 से मल्टिक्लाइ 27 अब क्या करते हैं? अब हमेशा हम रेशो का सम निकालते हैं बच्चों पहने गों निकाल लेते हैं? 16 प्लस 24 प्लस 18 प्लस 27 अब हम क्या करेंगे? बच्चों हम जोड़ेंगे तो जोड़ लेते हैं बटा कितना बनके आएगा? देखते हैं बटा ये 85 आ रहा है है न? इसके बाद क्या करते हैं? इसके बाद हम ये जो रुपए जिसे डिवाइड करना होता है हमेशा उसको हम लिखते हैं और जो रेशो का सम हम निकालते हैं हमेशा उससे हम क्या करते हैं बटा? डिवाइड कर देते हैं तो कर देते हैं कितनी बाद जा रहा है? 85 की टेबल से ही जा रहा है बटा है किस का बी और डी का है न तो बी और प्रस बी का शेर पुछा है बटा की हिस्सा कितना है? तो बटा क्या करोगे? बी को देखो बी का रेशो कितना है? 24 और क्या चाहिए? डी चाहिए तो बी का कितना? 27 इन दोनों के सम का शेर पुछा है ठीके इन दोनों के सम का हिस्सा पूछा है तो B और D के रेशो को आप जोड़िए तो जोड़ लोग 24 प्लस 27 तो दोनों का कमाइड आ गया B प्लस D का पूछा था तो दोनों के शेयर जोड़िए और मंटिप्लाइक इससे करोगे 40 से यह जो आया इससे मंटिप्लाइक अगर सिर्फ B का पूछा होता तो हम क्या करते 24 लेले थे और 40 से मंटिप्लाइक कर देते तो पहले तो sum करो इनके ratio का, तो बिटा, आपने कर गया, फिर 40 से multiply, कितना बनेगा बिटा? ये बनेगा आपका 51, अब multiply कर देंगे, तो कितने रुपए आ जाएगा? 2040 आपका answer है, इस question में आपको 370 रुपए को divide करना है, किस में? A, B, C में, सबसे पहले यहीं तब चलते हैं, बाकी question बाद में देखते हैं, ABC तीन बोला है, तो बिटा, A, B और C लिख लिया, अब आगे चलते हैं, किस तरह से divide करना है? तो उन्होंने कहा, A, ratio B, क्या लिना है? 3 upon 4, ऐसे कैसे लिखा है? बिटा, सबके बीच में equal sign है, यह sign यह बताता है, कि बिटा, यह इसके equal है, और यह इसके equal है, तो A upon B, मतलब A, ratio B आपको लिया है, बिटा, 3, ratio 4, तो A, ratio B की जगर, 3, ratio 4, और B, ratio C की जगर, भी 3, ratio 4 लिना ह तो B, ratio C आपका यह, उसके नीचे, 3, ratio 4, अब trick लगाते हैं, trick वही पुरानी, जो आपने सीखी मुझसे, यहाँ जो number है, पडोसे में लिख दीजिए, पडोसी वाला लिख दो, यहाँ 4 है, बिटा, यहाँ 4, यहाँ 3 है, तो यहाँ 3, अब खड़े में multiply कर दीजिए, तो कर देते हैं, 3 इंटू 3, 9, 4 इंटू 3, 12, और 4 इंटू 4, 16, अब इसके बाद क्या, आपसे एका शियर पूछा है, वो तो हम निकाल देंगे, सम निकाल दें, बिटा, ratio का, हमेशा, तो बिटा, 9 प्लस 12, प्लस 16, कर देते हैं, 9 प्लस 12, प्लस 16, जोड देते हैं को, कितने बने बिटा, 37 बनेगे, अब क्या करते हैं, हमेशा, जिस हिस्से को, जिस रुपए को आपको डिवाइड करना ही, उसे लिखते हैं, बिटा, अब क्या है, जो रेशो का सम आपने, निकाला 37, उससे डिवाइड कर दो, कैंसल करो, कितना आया बच्चो, 10, अब सिर्फ इस कोश्यन में आपसे एका शेर पुछा है, तो एका शेर कैसे निकालोगे, एका रेशो आपने क्या निकाला बिटा, नाइन, उसका मल्टिप्लाइ किसमे कीजिए, इस 10 में कर दो, कितने रुपए हो गए, नभे रुपए बच्चो, एका शेर है, उस चिन में आपको 94 को डिवाइड क लेकिन किस तरह से, तो अब उसकी बात करते हैं, जहाँ दीजिए, ये लाइन, अंडर लाइन कर लेते हैं, बस, ये है कोश्चिन पिटा मैं, ठीके, क्या बुला, 94 को दो हिस्सों में इस तरह से बाढ़िए, कि पहला वाला हिस्सा, फिप्ट पार्ट बने, कहने का मतलब, पहले हिस्से का फिप्ट पार्ट लेना है, पहला हिस्सा बिटा, एसे बता लेते हैं, उसका कौन सा पार्ट लेने को कहा, उन्होंने कहा, फिप्ट पार्ट लेना, मतलब, बन बाइ फिप्ट, फिर उन्होंने आपसे कहा, कि बिटा, जो सेकेंड वाला हिस्सा है, उसे बी स बताती हूं, उसका कौन सा पाट लेना, उन्होंने कहा है एंट इस पाट लेना तो वन बाई एट टो रेशो बनकर आएगा, इन दोनोंका रेशो बैटा, वो रेशो क्या बनेगा तो उन्होंने कहा 3 अपणल 4, मतलत 3 रेशो ComDI assessor 4 बनेगा यह लिखा बिटा मैंने अब क्या इस रेशो को मैं मंटी प्राइम में बदलना चाहती हूँ तो इसको पलट दीजिए किसको इस इससे को बिटा पलट दो तो मंटी प्राइम में कनवर्ट हुजा करें ऐसा यह एक नहीं बात है आपके लिए ठीके अब मैं A upon B लिख लेती हू यहां पर यहां क्या बिटा 3 upon 4 है 5 divide में था उधर गया तो बिटा मुल्टी प्राय में चला गया और 8 मुल्टी प्राय में था तो दिवाइड में चला गया ठीकि, जब दूसरे करफ ले जाते हैं, तो divide वाला multiply में और multiply वाला divide में चला जाता है अब इसको solve भी कर लेते हैं, 3 into 5, 15 होता है बिटा, और 4 into 8, 32 तो हमें ratio जो पता चला, A ratio B, बिटा क्या है A ratio B, 15 ratio 32 इसके बाद हमेशा हम क्या करते हैं, सम निकालते हैं बिटा, ratio का तो दोनों को हम क्या कर देए, जोर देते हैं, 15 प्लस 32 हम इसको जोरेंगे 47 आज़ा ठीकें, इसके बाद क्या करते हैं, हमेशा हम यह जो, जिसको भी divide करने को बोलते हैं, उससे लिखते हैं और क्या करते हैं बिटा रेशो के सम से डिवाइड करते हैं रेशो का सम आपका कितना है 47 और इससे हमने डिवाइड करा हमें मिला 2 अब क्या करोगे फर्स्ट पार्ट पूछा है ये पूछा है हम तो सभी निकाल सकते हैं ये निकाल के बताते हैं यह निकालोगी कैसे, A का रेशों कितना है, 15, और किस से multiply, 2 से multiply, कितने हो गए बिटा, 30, अब B का निकालते है, B का रेशों कितना है, 32, तो B के रेशों में, मतलब 32 में बिटा, इस 2 से multiply कर दिया, कितना हो गया, 64, आपसे पहला part पूछा था, पहला मतलब A पूछा था, A कितना है बिटा, 30, आपका answer 30 है, बच्चों इस question में आपसे कहा है कि एक व्यक्ति है, वो distribute कर रहा है, वित्रित कर रहा है, पेनों को, कलमों को वित्रित कर रहा है, किन में, 4 दोस्तों में, 4 दोस्तों के नाम A, B, C, D है है ना, और उनका ratio ये है, मतलब इस ratio में वो बाट रहा है पेन को, ठीकि यहां तक कि मैंने बात करी, question आगे क्या है, बात में लेखेंगे, सबसे पहले जितना पढ़ा, जितना समझा, उसे लिखते हैं, A, B, C, D, 4 प्रेंट है बिटा, तो A, ये B, या का C, और या का D, 4 प् 3, 1 अपान 4, 1 अपान 5, और 1 अपान 6, अब क्या, अब उन्होंने कहा है, आगे बढ़ते हैं, कि उन्होंने को रखा हैं कि आख minimum number of pen, कितने बाटेगा हो, कम से कम कितने pen बाटे, कि इस ratio में इन 4 रोफ्टों को बढ़ जाए, तो सबसे पहले बिटा में सही ratio निकाल के बतात कैसे निकालोंगी, trick से करेंगे, LCM नहीं निकालनेगे, कैसे करेंगे, यह जो number नीचे लिखे होटे हैं, यह नहीं होने चाहिए, बस इतनी सी बात है, तो 3, 4, 5, 6 नहीं होने चाहिए नीचे, तो इनी से उपर multiply कर दो, बस यही trick के बच्छे, तो कर देते हैं उपर, यह 3, 4 पांचे से multiply, यहाँ पर भी कोड़ा distance कर लेते हैं, अब करते हैं, यहाँ कर दिया बिटा, यहाँ पर भी क्या, 3, 4, 5, 6 से multiply, यहाँ पर भी 3, 4, 5, 6 से multiply, और बच्छों यहाँ पर भी 3, 3, 4, 5, 6 से multiply, अब देखें क्या कटा, यह कटा, यह कितने हो गए, यह हो गया बिटा, 120, 4 से 4 कटा, यह हो गया, 90, 5 से 5 कटा, यह 12 इंटू 6, 72, ठीके, और 6 से बच्छों, 6 कटा, यह कितना हो जाएगा, 60, अब बिटा, यह जो numbers का ratio निकला, यह बिटा, किसी ना किसी number से divide हो रहा है, सबसे पहले बात मैं किससे divide कर दूँ, 2 से ही कर देखें, सबसे पहले 60 आएगा बिटा, इसको 2 से करेंगे, 55, इसको करेंगे, 36, बिटा, इसको करेंगे, 30, हो गया तुसे divide, बिटा, यह अभी भी किसी number से complete divide हो रहा है, complete ratio किसी एक number से divide हो रहा है, वो 3 है, तो 3 से कर देखेंगे, बिटा, तो यह 20, यहां 3 से करोगे 15, यहां करोगे 12, और यहां करोगे 10, है न, अब यह किसी एक number से divide नहीं हो रहा, ठीके, अब नहीं divide होगा particular एक number से, तो अब हमसे question में पूछा है, कि आप इन चारों friends को किस तरह से pen distribute करते हो, इस ratio में यहीं distribute करते हो, तो minimum number of pen कितने बटेंगे, वो बताना है, तो बिटा, यह जो ratio आया है, जो हमने यह दिया था, उसे सही किया, बिटा, बस इनको जोड़ बिटो, minimum number of pen जो बटेंगे, वो आ जाएंगे, तो जोड़ देते हैं, तो क्या हो गया, sum निकाल दे बिटा, कितना है, 20 plus 15 plus 12 और plus 10, अब इन सब को जोड़ दे, कितने होगे बिटा, यह जाएंगे आपके total, यह जाएगा 35 और यह जाएगा 22, 57 minimum number of pen जोगो बैक्ती बाटेगा, किस रेशो में, इस रेशो में इन चारों फ्रेंड्स को, तो कितने बटेंगे बिटा, 57 pen बटेंगे